आज की इस वीडियो में मैं Sinus जिनको है उनके लिए एक ऐसा रामबाण उपाय बताऊंगा जिससे कि आपका कितना भी पुराना Sinus हो, यानी Sinus क्या होता है पहले तो ये समझ लें। जिनको Sinus हो जाता है तो उनके अक्सर जुकाम यानी नाक बहती रहती है, नाक में खुजली होती है, सिर में दर्द बना रहता है, धूल मिट्टी या फिर बाहर जाने से भी वो डरते हैं, क्योंकि जो ये चीज़ें होती हैं, धुआं होता है, उनके अफेक्ट डालता है, एलर्जी पैदा करता है, वो इरिटेट होते हैं। ज़्यादा नाक बहने की वजह से रात को नींद नहीं आती है, नींद एक सपना बन जाता है उन लोगों का, ध्यान रखिए। और अक्सर सिर में दर्द बना रहता है, उनका जीना हराम हो जाता है एक प्रकार से, वो उनका जो अंदर का सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो खो जाता है बिल्कुल पूरी तरह से। इसलिए देखिए, ये जो Sinus है ये जरूरी नहीं कि आपको ठंडी में हो, ये बारह महीने रहने वाला Sinus होता है। बारह महीने जुकाम आपको रहता है, आपका ऐसा लगता है कि नाक अंदर से कितना बंद है। ये सब कुछ आपके क्यों हुआ? ये सब कुछ हुआ आपके खान पान की वजह से। देखिए, आपका जो खान पान है उससे कई रोग, कई तरह की डिसीज पैदा होती हैं। आपका पेट अगर स्वस्थ है, पेट को आप वो चीज़ें देते हैं जो जो पेट आसानी से पचा सके, जिनमें पोषण होता है, पोषक तत्व होते हैं, उनसे ही आपका पूरा शरीर का अंग काम करता है। लेकिन जब आप उल्टा सीधा चीज़ें खाने लग जाते हैं, आप कोई भी अपना डाइट लेकर नहीं चलते हैं, आपका कोई टाइम टेबल फिक्स नहीं है खाने का, ठीक है, आपका कोई फूड कॉम्बिनेशन नहीं है, किसी भी फूड के साथ कोई भी फूड खा रहे हैं, ये सब कुछ ही आपको Sinus की तरफ लेके जाता है। Sinus नहीं, बहुत गंभीर गंभीर बीमारियां आपको होती हैं। तो इसलिए पहले अपना खान पान आपको सुधारना पड़ेगा। मैं आज की इस वीडियो में मैं आपको कोई एक कोई घरेलू उपचार नहीं बताऊंगा कि आपकी हींग लीजिए, मतलब काली मिर्च ले लीजिए या हींग खा लीजिए या कोई घरेलू नुस्खा तैयार कर लीजिए, नहीं। मैं Sinus को जड़ से ख़त्म करने का आपको बेस्ट तरीका बता रहा हूँ। इक्कीस दिनों के लिए ये Sinus के लिए आपका एक शेड्यूल है, इक्कीस दिनों तक ये चीज़ फॉलो करनी है आप लोगों को। करना क्या है कि जितना हो सके आपको फूड की तरफ नहीं जाना है, आपको जितना हो सके लिक्विड पीना है, जितना हो सके। मैं कह रहा हूं कि अगर आप तीन दिन बिना खाए ही रह सकें, यानी केवल लिक्विड यानी जूस पर निर्भर रह सकें, तो तीन दिनों बाद आप अपने शरीर में एक इतना बड़ा चेंज देखेंगे कि अभी तक जितने भी आपने डॉक्टर्स की दवाई खाई है या कोई भी होम रेमेडी रेमेडी आपने इस्तेमाल की है, उससे इतना फर्क देखने को नहीं मिला होगा, लेकिन जितना आप तीन दिनों के अंदर अपना फर्क देख लेंगे।
तीन दिन जूस पे निर्भर रहना है, ध्यान रखिए, सिर्फ जूस। सुबह आप उठते हैं, ब्रेकफास्ट में जूस पीना है। जूस किसी भी फल का आप यूज कर सकते हैं। मौसमी फल जो होते हैं, जिस जैसे सर्दियां हैं, सर्दियों में जो फल चल रहे हैं आप उनका जूस पी सकते हैं किसी भी चीज का, ध्यान रखिए। लिक्विड बेस पे रहना है आपको। दोपहर में भी वही चीज लेना है, नाइट में भी वही चीज लेना है। भूख को कंट्रोल रखना है। भूख लग रहा है तो ये समझ लेना कि ये Sinus से बड़ी आपकी भूख नहीं है, क्योंकि इस Sinus ने आपको पिछले कई वर्षों से परेशान किया है। तो आपको एक एम बनाना है कि मुझे अपना Sinus ठीक करना है, ठीक है। तो इस Sinus को ठीक करने के लिए भूख पर कंट्रोल करना पड़ेगा, तीन दिन जूसेस पर रहना पड़ेगा। अब जब चौथा दिन आता है तो चौथे दिन मतलब मैं कह सकता हूँ कि जैसे ही चौथा दिन स्टार्ट होगा आपको अपना शरीर इतना लाइट फील होगा कि आपका जितना भी अंदर का वलगम है, जो म्यूकस आपकी गंदगी जमा है नसों के अंदर, जो कि पेट से ही पैदा होता है और नाक की नसों में जम जाता है, जिससे कि Sinus ब्लॉक हो जाते हैं आपकी नाक के। और ये सब कुछ मतलब नाक की हड्डी बढ़ने के कारण भी होता है और आपके फूड की वजह से भी होता है। कई लोगों की नाक के अंदर की हड्डी बढ़ जाती है, लेकिन आप दिमाग से ये सारे ख्याल निकाल दीजिए। आपके शरीर में जो म्यूकस भरा पड़ा है, जो नसों के अंदर जो बलगम भरा भरा पड़ा है, उस वजह से आपको ये सारी प्रॉब्लम हो रही है। नजला, जुकाम, Sinus जो आपके मन में आ रहा है, ये सारी प्रॉब्लम, माइग्रेन की प्रॉब्लम, ये सारी प्रॉब्लम आपको सिर्फ और सिर्फ उस म्यूकस की वजह से हो रही है, जिसको बाहर निकालना सबसे ज्यादा जरूरी होता है। आप कोई भी इंग्लिश मेडिसिन लेते हैं, किसी भी एमबीबीएस डॉक्टर के पास जाते हैं, ईएनटी ईएनटी स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं, वो लोग इस जुकाम को बंद करने की दवा आपको दे देते हैं, यानी आपका नाक जो बह रहा है वो कुछ दिनों के लिए बंद हो जाएगा, लेकिन म्यूकस पूरी तरह से बाहर नहीं निकलता है, ये अंदर जाकर और भी गंदगी पैदा करता है। दवाइयों से कुछ समय के लिए आराम मिलता है, लेकिन जड़ से ये बीमारी खत्म नहीं होती है। खत्म जब होगी जब अपना आप खान पान सुधारोगे, ध्यान रखिए। देखिए शरीर की आपकी इम्यूनिटी इतनी फास्ट होती है कि जो आपके शरीर में एंटीबॉडीज होती हैं वो खुद ब खुद आपके शरीर को रिपेयर करती हैं। ध्यान रखिए, आपका शरीर एक कुदरती डॉक्टर है खुद का। तो आप अपना डाइट प्लान अच्छे से रखते हैं तो ये बॉडी अब उस म्यूकस को खुद ही निकाल के बाहर फेंक देगी, ध्यान रखिए। तो तीन दिन जूसेस पर रहना है, चौथा दिन जब भी स्टार्ट होता है, चौथे दिन से आपको सात्विक भोजन लेना है, यानी प्लांट बेस्ड भोजन, एनिमल बेस्ड भोजन जो होता है उसको अवॉइड करना है, ध्यान रखिए। आपको ऑयली फूड अवॉइड करना है, रिफाइंड की बनी हुई चीजें अवॉइड करना है, ज्यादा मीठा यानी देखिए सफेद चावल हुआ, चीनी हुआ, मैदा हुआ, ऑयल हुआ, रिफाइंड ऑयल हुआ, इन चीज़ों को बिल्कुल बंद कर देना है अगर आपको Sinus की प्रॉब्लम है। 21 दिनों के लिए बंद करना है। मैं कह रहा हूं 21 दिनों में आप बिल्कुल चेंज हो जाएंगे, आपका Sinus जड़ से खत्म हो जाएगा और लाइफ टाइम के लिए नहीं होगा। लेकिन जब भी आप अपना ये सिस्टम बिगाड़ोगे तभी आपको ये प्रॉब्लम फेस करने को हमेशा मिलेगी। इसलिए सात्विक भोजन पर रहना है। सात्विक भोजन यानी प्लांट बेस्ड भोजन, यानी सब्जियां खाइए, फ्रूट्स खाइए, ठीक है, जो प्लांट बेस्ड आपको मिला है। चावल की इसलिए बना के है क्योंकि चावल आपके शरीर में जाकर अंदर जमता है। जिनको Sinus की प्रॉब्लम होती है उनको चावल अवॉइड करना चाहिए, जो सफेद चावल होता है। इसकी जगह ब्राउन जो राइस आता है, ब्राउन राइस आप खा सकते हैं, जिनमें फाइबर की मात्रा अत्यधिक होती है। जो फल सब्जियां होती हैं जिनमें फाइबर अच्छी मात्रा में होता है, वो क्या करता है, आपके इस म्यूकस को निकालने में बहुत जल्दी हेल्प करता है, म्यूकस को शरीर से बाहर फेंक देता है, ठीक है। तो प्लांट बेस्ड भोजन पर निर्भर रहिए, ध्यान रखिए। सबसे ज्यादा आपको इस समय दूध, छाछ, घी बिल्कुल बंद कर देना है। दूध की तरफ देखना ही नहीं है। आपको लगता है कि दूध बहुत ही पौष्टिक चीज होती है, लेकिन इस समय आपके लिए पौष्टिक नहीं है, क्योंकि इस, ये एनिमल बेस्ड फूड होता है, यानी आप जानवर से आपको प्राप्त है। तो जानवर का मांस हुआ या जानवर का दूध हुआ, इस समय आपके लिए सबसे ज्यादा बेकार होता है। इसलिए आपको प्लांट बेस्ड फूड पर निर्भर रहना है, उबली सब्जियां खाना है जितना हो सके। अपने शरीर को आ, मतलब एक प्रकार का आपको अपने शरीर पर कंट्रोल रखना है, क्योंकि जीभ के स्वाद की तरफ आप भागते हैं तो जीभ क्या करती है, आपको कुछ समय के लिए अच्छा महसूस कराती है। देखो जो चीज़ जीभ पर टच होके जाती है, कुछ समय आपको फील होता है कि मुझे अच्छा लग रहा है खाने में, ये चीज़ स्वादिष्ट है। लेकिन जीभ को जो चीज़ अच्छी लगती है वो पेट के लिए नुकसानदायक होती है अधिकतर। और जो चीज़ जीभ के लिए बेकार होती है, आपको कड़वा स्वाद लग रहा है, जैसे करेले का स्वाद कड़वा है, नीम का स्वाद कड़वा होता है, लेकिन उस स्वाद का आपके पेट के लिए लाभदायक होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, ध्यान रखिए। तो जीभ के स्वाद पर मत भागिए, जीभ जिस चीज को बेकार बताती है वो शरीर के लिए फायदेमंद होता है, ध्यान रखिए। तो जितना हो सके देखिए, तीन दिन आपको फर्स्ट थ्री डेज आपको रहना है जूसेस पर, अगर आप कंट्रोल कर सकते हैं तो। उसके बाद आपको प्लांट बेस्ड फूड खाना है, आपको फलों से शुरुआत करनी है, दिन की शुरुआत पपीते से करनी है, और भी आप कोई फल खा सकते हैं, अनार का जूस पी सकते हैं, सेब खा सकते हैं। फल तो काफ़ी लंबी लिस्ट होती है फलों की, खट्टे फल खा सकते हैं, ध्यान रखिए जो खट्टे फल आते हैं। सब्जियों का सूप पी सकते हैं, बॉयल सब्जियां जितने कम मिर्च मसाले में आप बना सकें। आपको 21 दिन इस डाइट पर अमल रहना है अगर आप अपने इस Sinus की प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करना चाह रहे हैं, क्योंकि बहुत पुरानी बीमारी है, आपने बहुत कुछ झेल लिया, आपने बहुत इलाज करवा लिया, लेकिन जड़ से ख़त्म नहीं हुआ। 21 दिनों के लिए सन्यासी बन जाइए, 21 दिनों इस नियम पर अमल रहना, आपको निश्चित फायदा होगा, ध्यान रखिए। नींबू पानी पीना, दिन की शुरुआत नींबू पानी से कर सकते हैं, फलों के जूस से कर सकते हैं। रात को सोते समय हल्दी पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, आंवला खा सकते हैं, ध्यान रखिए।
और इसमें जितना हो सके आप रात के समय ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स को भिगो के, अखरोट बादाम भिगो के सुबह उनको खा सकते हैं। तो आप जितना हो सके अपने डाइट प्लान को लेकर साथ में चलें। इसके लिए कोई एक सटीक घरेलू उपचार नहीं है दोस्तों। मैं आपको अगर गलत चीज़ बताऊं, गलत मार्गदर्शन करूं, उससे मुझे कोई लाभ मिलने वाला नहीं है। Sinus का कोई भी घरेलू उपचार नहीं है, ना इसकी कोई दवा है। इसको आप स्वतः ही अपने खान पान से ठीक कर सकते हैं। इसका यही इलाज है, ध्यान रखिए। सात्विक भोजन कीजिए, जूसेस पीजिए, यही इसका इलाज है। तो आज की इस वीडियो से आप बहुत कुछ समझ गए होंगे। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। जिस जिन भाई बहनों को Sinus की प्रॉब्लम है, मैं कह सकता हूं कि पांच में से एक को Sinus की प्रॉब्लम रहती है, नजला जुकाम उनके बना रहता है, सिर में दर्द बना रहता है और कई तरह के उन्होंने मेडिसिन खा ली, कोई भी फायदा नहीं हुआ है। लेकिन आपको फायदा जरूर होगा, ध्यान रखिए। और जिस बर्तन में आप सब्जी या जो भी फूड पका रहे हैं, मिट्टी का बर्तन आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज करना है इस चीज़ में, ध्यान रखिए। मिट्टी का बर्तन यूज करोगे तो आपको एक अंदर का कॉन्फिडेंस आपका बढ़ेगा, एनर्जी बढ़ेगी, आपको ये लगेगा कि मैं मैं मतलब आपका पुनर्जन्म होगा एक प्रकार से। मान लीजिए किस दिन बाद आप खुद को पहचान नहीं पाएंगे। ये Sinus ही नहीं, बहुत तरह के रोग आपके शरीर से हट जाएंगे और आपको एक नया जीवन मिलेगा इक्कीस दिन बाद, अगर आप इस चीज़ पर अमल रहते हैं। थोड़ा कंट्रोल करना पड़ेगा अपने ऊपर, भूख को कंट्रोल करना पड़ेगा और जितना हो सके कम से कम खाएं। जितना उपवास रहते हैं उतना आपके लिए फ़ायदा होगा। एक प्रकार से मान लीजिए कि रात के समय जैसे आपने भोजन किया तो भोजन को छः या सात बजे तक, शाम के छः या सात बजे तक आपको निपटा देना है। उसके बाद आपको टहलने पे ध्यान देना है। फिर कम से कम सोलह घंटे का गैप देना है। कम से कम सुबह आठ या नौ बजे आपका सोलह घंटे पूरा हो जाएगा। फिर आपको कुछ हल्का फुल्का लेना है। जूसेस ले सकते हैं, लेकिन हैवी फूड की बात कर रहा हूँ। जैसे कोई भी आप बॉयल सब्जी खा रहे हैं, कोई भी खा रहे हैं, तो नौ या दस बजे आप स्टार्ट कीजिए। और हो सके तो उपवास ज़्यादा करना है। अगर खाना खा रहे हैं तो सुबह के समय आप खाना खाएं, शाम का खाना बिल्कुल छोड़ दें, ध्यान रखिए। अगर कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन मैंने जिस प्रकार से आप शेड्यूल बनाया है, बताया है, उस प्रकार से भी आप फॉलो कर सकते हैं। लेकिन जितना जूसेस पर निर्भर रहेंगे, जितना उपवास करेंगे, Sinus की प्रॉब्लम आपकी जड़ से खत्म होगी, आपकी पाचन क्रिया सुधरेगी और आपका नया जीवन आरंभ होगा, ध्यान रखिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को कमेंट करके जरूर बताना, लाइक फॉलो शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं आपसे ऐसे यूजफुल टिप्स के साथ नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। धन्यवाद।